नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं टेकपुर और स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में आपको SSC stenographer के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में एसएससी क्या होती है और SSC stenographer क्या होता है, उससे जुड़ी हर एक जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। सो वीडियो पूरी देखें और अंत तक जरूर बने रहें। सो बिना किसी देर के चलिए शुरू करते हैं। SSC stenographer होता क्या है दोस्तों, ये जानने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि एसएससी क्या होता है। दोस्तों, एसएससी का मतलब होता है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। ये एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइज बॉडी है, यानी कि गवर्नमेंट के द्वारा बनाई गई एक संस्था है जो कि बहुत सारे एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाती है। और जैसे कि इसमें E S C G L, C H S L, steno, M T S, C P O, ऐसे बहुत सारे एग्ज़ाम एसएससी हर साल कंडक्ट करवाती रहती है। उन्हीं में से एक एग्ज़ाम है दोस्तों SSC steno. स्टेनो एक स्टेनोग्राफर का शॉर्ट फॉर्म होता है जिसे स्टेनो कहा जाता है। स्टेनोग्राफर का मतलब होता है दोस्तों, हिंदी में स्टेनोग्राफर को शुद्ध भाषा में लेखक भी आप कह सकते हैं या फिर आप इसे टाइपिंग टाइपर भी कह सकते हैं। दोस्तों बेसिकली स्टेनो एक क्लर्क की पोस्ट होती है जिसमें एक आपको एक टाइपिंग वगैरह का काम दिया जाता है। दोस्तों ये एक टाइपर का काम होता है, इसमें बहुत सारी चीज़ें टाइप करनी होती है। जैसे कोई फंक्शन है, कोई इवेंट है, तो वहाँ पे कोई स्पीच वगैरह अगर किसी को देनी है तो वो आपको टाइप करें तो वो काम स्टेनोग्राफर का होता है। या फिर कोई कहीं पे आपको इस ऑफिस में कोई काम है, कुछ फाइल्स टाइप करनी है तो वो आप स्टेनोग्राफर से टाइप करवा लें। सो बेसिकली स्टेनोग्राफर का एक क्लर्क लेवल की पोस्ट होती है जिसमें टाइपिंग वगैरह और छोटे मोटे बहुत सारे काम इसमें इंक्लूड किए जाते हैं। सो दोस्तों आई होप कि आपको एसएससी और स्टेनोग्राफर का मतलब तो समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं इसके आगे दोस्तों। दोस्तों बात करते हैं इसके एग्ज़ाम की, तो मैं आपको बता दूं इसका जो एग्ज़ाम होता है वो हर साल होता है और पूरे नेशनल लेवल पे होता है, यानी कि पूरे देश में इसका एग्ज़ाम होता है। और इसकी जो वैकेंसियाँ निकली निकलती हैं वो ग्रुप डी और ग्रुप सी पोस्ट के लिए निकलती है। और इसमें जो बात करें दोस्तों तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब होती है। इसमें केंद्र सरकार के अंदर आपको काम करना होता है, केंद्र सरकार के सहयोग के अंदर। और इसमें जो एलिजिबिलिटी होती है मैक्सिमम हुआ आपकी टेंथ प्लस टू होनी चाहिए, यानी कि आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए पूरे इंडिया में किसी भी बोर्ड से, तब आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और ये दोस्तों इसका हर साल इसका एग्ज़ाम होता है। इसका जो एग्ज़ाम का पैटर्न होता है वो ऑनलाइन ही इसका कराया जाता है। और इसमें तीन टाइप के एग्ज़ाम होते हैं दोस्तों। पहला तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का एक एग्ज़ाम होता है, जो उसको पास करने के बाद एक रिटन का एग्ज़ाम होता है दो घंटे का, जो कि हिंदी या इंग्लिश में आता है। उसके बाद फिर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, आपकी स्किल टेस्ट होता है, इसके बाद आपका सिलेक्शन होता है इसमें।
दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया कि इसकी वैकेंसी हर साल निकलती रहती है, तो इस साल भी इसकी वैकेंसी निकलेगी। तो उसको बता दूं कि इस साल इसकी वैकेंसी दिसंबर में निकलेगी, यानी कि इस साल के बिल्कुल लास्ट में निकलेगी, दिसंबर 2022 में। और इसका जो एग्ज़ाम है वो अप्रैल 2023 तक कराने का उम्मीद है। तो दोस्तों, और इसके बारे में आगे हम बात करें। अब दोस्तों, अगर हम बात करें इसमें एज लिमिट क्या होती है, तो इसमें max minimum age limit 18 year होती है और मैक्सिमम एज लिमिट 30 साल होती है, यानी कि अस्सी अठारह से तेरह साल के तीस साल के लोग इसका फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं ऑल ओवर इंडिया में कहीं से। दोस्तों, इसमें एज रिलैक्सेशन भी दिया जाता है, यानी कि आयु में छूट भी दी जाती है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि आप एस सी एस टी से बिलोंग करेंगे तो आपको पाँच साल की छूट देगी, ओ बी सी से तो तीन साल की, पी डब्ल्यू डी से तो दस साल की। सो ऐसे ही दोस्तों बहुत सारे डिपार्टमेंट को, बहुत सारे कैटेगरी को यहाँ पे कुछ छूट भी दी जाती है। उसके अलावा दोस्तों आप ट्वेल्थ पास होनी ही चाहिए, ये मैंने बता ही दिया। और इसके अंदर एक और चीज़ आप जो होनी चाहिए वो आप नेशनलिटी, आप इंडिया के हों, नेपाल के हों, भूटान के हो, तिब्बत के हो, तब भी आप इसको भर सकते हैं। सो दोस्तों आइए, आपको जान के थोड़ी हैरानी हुई होगी, लेकिन हाँ, आप अगर नेपाल के और भूटान के हैं तब भी आप इसमें भर सकते हैं। इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि बस आप इंडिया के ही हों। अब यहाँ पे दोस्तों इसके बारे में और हम बात करें आगे। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया तो इसका एक ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है जो कि कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होता है। तो अब बात कर लेते हैं कि उसका कैसा पैटर्न होता है। तो मैं आपको बता दूं, उसमें आप पहले जनरल इंग्लिश और इंटेलिजेंस के पचास क्वेश्चन आते हैं पचास मार्क्स के। वैसे ही जी जनरल अवेयरनेस के पचास क्वेश्चन आते हैं पचास मार्क्स के, इंग्लिश लैंग्वेज के सौ क्वेश्चन आते हैं सौ मार्क्स के, और टोटल दो सौ क्वेश्चन होते हैं दो सौ मार्क्स के। और आपको इसमें दो घंटे का समय मिलता है। और इसमें इसकी हर बार दोस्तों अलग-अलग कट ऑफ जाती रहती है, तो हर बार इसका सिलेक्शन का प्रोसेस कट ऑफ के हिसाब पे किया जाता है। और बात करें दोस्तों इसके सिलेबस की कि इसमें सिलेबस क्या आता है, तो इसमें बेसिक इंग्लिश का सिलेबस पूरा इंग्लिश आपको यहाँ पे आनी चाहिए। इंग्लिश में आप इंग्लिश लैंग्वेज, सिनोनिम, एंटोनिम्स, ये सारी चीज़ें इंग्लिश से रिलेटेड, वही जी के जी एस आपको आनी चाहिए, मैथ आना चाहिए। सो ये सारी चीज़ें इसमें बेसिकली होता है जो कि हर आमतौर पे हर एक एग्ज़ाम में होता है। दोस्तों अब यहाँ पे मैं आपको कपट कट ऑफ भी बता देता हूँ कि आपको 200 मार्क्स में से कितने लाने होते हैं अनुमानित। आप यहाँ पे बत, बताऊँ आपको तो 2020 की जो कट ऑफ रही थी यहाँ पे, वो जनरल के लिए ग्रुप सी के लिए 138 थी, वहीं ग्रुप डी के लिए 134 थी, ओबीसी के लिए वही चीज़, ग्रुप सी के लिए 133 थी और ग्रुप डी के लिए 130 थी। सो आप देख सकते हैं कि अच्छा खासी कट ऑफ जाती है 200 मार्क्स में से आपको एक 130 140 करीब यहाँ पे नंबर लाने होते हैं इसमें सिलेक्शन के लिए। सो इसमें अच्छी खासी तैयारी भी करनी होती है।
और दोस्तों अब सबसे इम्पोर्टेंट आप इसमें बात कर लें आपके सैलरी की कि हमें सैलरी कितने मिलती है आखिरकार इसमें। सो, इसमें दोस्तों यहाँ पे जो मैं आपको बता दूँ, इसमें जो सैलरी होती है वो ग्रेड लेवल टू और ग्रेड लेवल वन की पे लेवल पे होती है ये। सो, इसमें मैक्सिमम मिनिमम सैलरी इसमें जो होती है दोस्तों वो नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड होती है और मैक्सिमम सैलरी thirty four thousand eight hundred होती है ग्रुप सी वालों के लिए। वही ग्रुप डी वालों के लिए जो ये होती है वो मिनिमम फाइव थाउजेंड होती है और मैक्सिमम ट्वेंटी थाउजेंड होती है। सो ये बहुत ही छोटी सी सैलरी है दोस्तों, लेकिन ठीक ठाक इसका आंकड़ा है। इसमें इसे काम चलाओ, इसमें आपको यहाँ पे सैलरी दी जाती है। सो अच्छी सैलरी है, कोई ख़राब सैलरी भी नहीं है। सो सो दोस्तों हमने यहाँ पे सब कुछ जान लिया SSC stenographer के बारे में। मैंने आपको यहाँ पे सारी चीज़ें बता दी SSC stenographer के बारे में कि SSC stenographer होता क्या है, उसकी एलिजिबिलिटी क्या होती है, उसका एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होता है, उसका एग्ज़ाम का सिलेबस कैसा होता है और उसका पे लेवल और उसकी एग्ज़ाम के कट ऑफ कितनी जाती है, उसका फॉर्म कब कब निकलता है, कौन कौन उसे भर सकते हैं। सो सारी चीज़ें I hope आपको मैंने बता दी हैं और आपको समझ भी आ गई होगी। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। तब के लिए धन्यवाद।